भाई और भाणों, कल आपने बजट में और उसके बाद टीवी पर चर्चाओं में और आज अख़बारों में एक बात पड़ी, सुनी, देखी होगी, एक शब्द गूंज रहा है, चारों तरफ, हर कोई बोलना शुरू किया है, देखते ही देखते कानों कानों बात पहुँचने लगी है, और वो क्या है? फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी, आखिर फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी के लक्ष का मतलब क्या है? एक आम भारतिये जिन्दगी का, हर एक भारतवासी का, इससे क्या लेना देना है? यह आपके लिए, सबके लिए, जानना भी और जानकर के घर गर जाकर के बताना भी बहुत ज़रूरी है जरूरी इसलिए भी है, क्योंकि कुछ लोग है, जो हम भारतियों के सामर्थ पर शक कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि भारत के लिए ये लक्ष प्राप्त करना बहुत मुश्किल है आपने सुना होगा, कल से चर्चा चल देए साथियों जब ऐसी बाते सुनता हूँ तो काशी के इस बेटे के मन में कुछ अलगी भाव जगते हैं आशा निरासा में उल्जे लोगों तक मैं अपने मन के भाव पहुचाना चाहता हूँ वो जो सामने वो जो सामने मुश्किलों का अंबार है उसी से तो मेरे होंसलों की मिनार है चुनावतियों को देखकर चुनावतियों को देखकर घबराना कैसा इनी में तो छिपी संभावना अपार है चुनावतियों को देखकर गबराना कैसा इनी में तो छिपी संभावना अपार है विकास के यग्य में विकास के यग्य में परिश्रम की महग है यही तो मा भारती का अनुपम स्रंगार है विकास के यग्य में परिश्रम की महग है यही तो मा भारती का अनुपम स्रंगार है गरीब अमीर गरीब अमीर बने नए हिंद की भुझाएं गरीब अमीर बने नए हिंद की भुझाएं बदलते भारत की यही तो पुकार है देश पहले भी चला देश पहले भी चला और आगे भी बड़ा अब न्यू इंडिया दोड़ने को बैताव है दोड़ना ही तो न्यू इंडिया का सरोकार है तो साथियों बात होगी होसले की नई संभावना होगी विकास के यक्यकी माभारती की सेवा की और न्यू इंडिया के सपने की ये सपने बहुत हद तक जोड़े हुए है फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनामी के लक्ष से